Hello friends, welcome to my YouTube channel Kunal English Point. आज का टॉपिक है महात्मा गांधी का जीवन परिचय। चलिए तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे महात्मा गांधी का जीवन परिचय के बारे में। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का जन्म गुजरात के पोरबंदर नामक गांव में हुआ था सन दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को। इनके पिता का नाम करमचंद गांधी और माता का नाम पुतलीबाई था। महात्मा गांधी जी के चार बेटे थे। आइए हम लोग चारों को देखेंगे। फर्स्ट का नाम था हरीलाल गांधी और सेकेंड का नाम था मनीलाल गांधी, थर्ड का नाम था रामदास गांधी और फोर्थ का नाम था देवदास गांधी। ब्रिटिश हुकूमत में इनके पिता पोरबंदर और राजकोट के दीवान थे। महात्मा गांधी जी के पिताजी जो थे पोरबंदर और राजकोट के दीवान थे। कब थे? जब ब्रिटिश हुकूमत थी। हमारे रा, राष्ट्र में जब ब्रिटिश का हुकूमत थी उस समय महात्मा गांधी के जो पिता थे वो पोरबंदर और राजकोट के क्या थे? दीवान थे। महात्मा गांधी का असली नाम मोहनदास करमचंद गांधी था और यह अपने तीन भाइयों में सबसे छोटे थे। गांधी जी का सीधा सरल जीवन इनकी माँ से प्रेरित था, यानी इनकी माँ भी जो थी वो सीधी साधी और सरल स्वभाव की थी। गांधी जी का पालन पोषण वैष्णव मत को मानने वाले परिवार में हुआ था। कौन सा मत को मानने वाले? वैष्णव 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 मत को मानने वाले परिवार में हुआ था। और उनके जीवन पर भारतीय जैन धर्म का गहरा प्रभाव पड़ा, जिसके कारण वह सत्य और अहिंसा में अटूट विश्वास रखते थे और आजीवन उसका अनुसरण भी किया। गांधी जी की प्रारंभिक शिक्षा पोरबंदर में हुई थी। उनकी प्रारंभिक शिक्षा जो थी पोरबंदर अपने गांव में ही हुई थी। पोरबंदर से उन्होंने मिडिल स्कूल तक की शिक्षा प्राप्त की। इसके बाद उनके पिता का राजकोट ट्रांसफ़र हो जाने की वजह से उन्होंने राजकोट से अपनी बची हुई शिक्षा को पूरा पूरी की। साल अठारह सौ सतासी में राजकोट हाई स्कूल से मैट्रिक की परीक्षा पास की। कब की? अठारह सौ सतासी में राजकोट हाई स्कूल से अपनी मैट्रिक की परीक्षा पास की और आगे की पढ़ाई के लिए भावनगर के सामलदास कॉलेज में प्रवेश प्राप्त किया। जब उन्होंने राजकोट से हाई स्कूल से मैट्रिक की परीक्षा पास की और आगे की पढ़ाई के लिए उसके बाद कहाँ पे आए? सामलदास कॉलेज कॉलेज में जो है अपना प्रवेश प्राप्त किया। ये कहाँ पे है? भावनगर में। कहाँ पे है? भावनगर में। लेकिन घर से दूर रहने के कारण वो अपना ध्यान केंद्रित नहीं कर पाए और अस्वस्थ होकर पोरबंदर वापस लौट गए। फिर वह वापस कहाँ पे लौट गए? पोरबंदर में लौट गए।
चार सितंबर अठारह सौ अठासी को इंग्लैंड के लिए रवाना हुए। फिर चार सितंबर अठारह सौ अठासी को इंग्लैंड के लिए रवाना हुए। गांधी जी ने लंदन में लंदन वेजिटेरियन सोसाइटी की सदस्यता ग्रहण की। किसकी सदस्यता ग्रहण की? वेजिटेरियन सोसाइटी की। और इसके कार्यकारी सदस्य सदस्य बन गए और इसके कार्यकारी सदस्य भी बन गए। Gandhi ji London vegetarian society के सम्मेलनों में भाग लेने लगे और पत्रिका में लेख लिखने लगे। यह तीन सालों तक रहकर, तीन सालों कब से? अठारह सौ अट्ठासी से अठारह सौ इक्यानवे तक रहकर अपनी बैरिस्ट्री की पढ़ाई पूरी की और सन उन्नीस सौ इक्यानवे में वापस भारत लौट आए। गांधी जी का विवाह जो था सन अठारह सौ तिरासी में ही हो गया था। उस समय उनकी आयु तेईस वर्ष थी। ठीक है, उनकी आयु कस्तूरबा से हुई, कस्तूरबा गांधी से हुई। लोग उन्हें प्यार से बा कहकर पुकारते थे। कस्तूरबा को प्यार से लोग क्या करके पुकारते थे? बा। कस्तूरबा गांधी जी के पिता एक धनी व्यवसायी थे। कस्तूरबा गांधी जी के पिता जो थे एक धनी व्यवसायी थे, बिजनेसमैन थे। शादी से पहले तक कस्तूरबा पढ़ना लिखना नहीं जानती थी। जब उनका शादी हुआ था गांधी जी का कस्तूरबा <clears throat> गांधी से, तो उस समय कस्तूरबा जो थी उन पढ़ाई से बिल्कुल अलग थी, उनको पढ़ने लिखने नहीं नहीं आता था। गांधी जी ने उन्हें लिखना पढ़ना सिखाया। एक आदर्श पत्नी की तरह बा ने गांधी जी का हर एक काम में साथ दिया। साल अठारह सौ पचासी में गांधी जी की पहली संतान ने जन्म लिया, लेकिन कुछ समय बाद ही उनका क्या हो गया? निधन हो गया। ये आप जो है इसमें इमेज एक देख रहे होंगे, ये इमेज है नाथूराम गोडसे की, जिन्होंने महात्मा गांधी को बिरला हाउस में क्या कर दी थी? गोली मारकर हत्या कर दी थी। तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को, कब? तीस जनवरी, सॉरी, तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को, तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को शाम पाँच बजकर सत्रह मिनट पर, शाम पाँच बजकर सत्रह मिनट पर नाथूराम गोडसे और उनके सहयोगी गोपाल दास ने बिरला हाउस में गांधी जी की गोली मारकर हत्या कर दी थी। कहाँ पे? इस लाइन को आप याद रखेंगे, तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को शाम पाँच बजकर सत्रह मिनट पर नाथूराम गोडसे और उनके एक सहयोगी भी थे, उनका नाम क्या था? गोपाल दास। ये दोनों मिलकर बिरला हाउस में गांधी जी को गोली मारकर हत्या कर दी थी। गांधी जी को तीन गोलियां मारी गई थी। गांधी जी को कितनी गोली मारी गई थी? तीन गोलियां मारी गई थी। अंतिम समय उनके मुंह से हे राम शब्द निकले थे। उनके मुंह से क्या निकले थे? हे राम शब्द निकले थे। उनकी मूर्ति के बाद नई दिल्ली के राजघाट पर उनका समाधि स्थल बनाया गया। महात्मा गांधी का समाधि स्थल कहाँ बनाया गया? याद रखिएगा आप, नई दिल्ली के राजघाट पर उनका समाधि स्थल बनाया गया।
महात्मा गांधी द्वारा, महात्मा गांधी द्वारा किए गए आंदोलन, ये बहुत सारे आंदोलन भी इन्होंने किए हमारे राष्ट्र के लिए, हमारे हाँ हमारी आज़ादी के लिए। तो इसमें से कुछ प्रमुख आंदोलन के बारे में हम बताएंगे आपको। भारत के राष्ट्रपिता मोहनदास करमचंद गांधी जी ने भारत को अंग्रेजों से स्वतंत्र करवाने के लिए अनेक आंदोलनों का संचालन किया, जिसके परिणाम स्वरूप अंग्रेजों को भारत छोड़ने पर विवश होना पड़ा। वो क्या है, गांधी जी को सबसे पहले सुभाष चंद्र बोस ने, सबसे पहले कौन, सुभाष चंद्र बोस ने कब, 1944 में रंगून रेडियो से राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया था। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको फिर से एक बार रिवाइज करेंगे। गांधी जी को सबसे पहले कौन, सुभाष चंद्र बोस ने, सुभाष चंद्र बोस ने 1944 में रंगून रेडियो से, किसे, रंगून रेडियो से राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया था। गांधी जी ने जीवन भर अहिंसा और सत्य का पालन किया और लोगों से भी इसका पालन करने के लिए कहा था। इस पेज पर आपको महात्मा गांधी जी के आंदोलनों और उनके विचार के विषय में जानकारी दे रहे हैं। ठीक है, इस पेज में आपको जो मिलेगा, इससे उनका जो था, उनका विचार और वो आंदोलन में किस तरह अपना भूमिका निभाए उसके बारे में नेक्स्ट पेज में मैं आपको जानकारी दूंगा। भारत के बिहार, ये देखेंगे अब कुछ पिक्चर जो है मैं लगाया हूँ, इसको भी आप देखेंगे। ये चंपारण सत्याग्रह का पिक्चर है। कब का है? 1917। चंपारण सत्याग्रह कब हुआ था? चंपारण सत्याग्रह 1917 में, 1917 में ना, ये हुआ था आपको 1917 में चंपारण सत्याग्रह। उसकी कुछ पिक है, आपको दिख, दिखेंगे इसमें। भारत के <clears throat> Bihar राज्य में ब्रिटिश जमींदार किसानों को खाद्य फसलों को उगाने नहीं देते थे। वंस मोर, फिर से एक बार देखिएगा, भारत के बिहार राज्य में ब्रिटिश जमींदार जो थे किसानों को क्या नहीं उगाने देते, खाद्य फसलों को उगाने ही नहीं देते थे। जमींदार किसानों को नील की खेती करने के लिए मजबूर करते थे। किसान क्या करते थे, सॉरी जमींदार क्या करते थे, किसानों को बोलते थे कि आपको क्या करनी है, सिर्फ नील की खेती करनी है, और उनकी खरीद बहुत ही सस्ते दामों पर करते थे। उनसे बोलते कि तुम क्या करो, नील की खेती करो, और उनसे बहुत सस्ते दामों पर खरीद भी लिया करते थे, जिससे किसानों को आर्थिक स्थिति बहुत ही कमजोर होती जा रही थी। गांधी जी ने जमींदारों के खिलाफ विरोध प्रदर्शन और हड़तालों का नेतृत्व किया, जिसके बाद गरीब और किसानों की गरीब और किसानों की मांगों को माना गया। ये था आपका क्या, ये था आपका चंपारण सत्याग्रह, जो कि 1917 में हुआ। नेक्स्ट है खेड़ा सत्याग्रह। क्या है? खेड़ा सत्याग्रह।
खेड़ा खेड़ा सत्याग्रह जो था उन्नीस सौ अठारह में, उन्नीस सौ अठारह में हुआ। वर्ष उन्नीस सौ अठारह में गुजरात के खेड़ा, गुजरात के खेड़ा में बाढ़ और सूखे के कारण किसानों को आर्थिक स्थिति बहुत ही खराब हो गई थी। ठीक है, 1918 में गुजरात में ना, गुजरात के कौन सा जगह है? खेड़ा। खेड़ा में बाढ़ बाढ़ और सूखे के कारण किसानों को आर्थिक स्थिति क्या हो गई थी? बहुत खराब हो गई थी, जिस कारण वह <clears throat> कर माफी, कर की माफी मांग रहे थे। ठीक है, उनकी खेती जो थी बहुत खराब हो चुकी थी और सूखे बाढ़ से फसल बर्बाद हो गए थे, जिस कारण वह क्या कर रहे थे? अपने कर की माफ़ी मांग रहे थे। परंतु अंग्रेजों के द्वारा कर के लिए किसानों का उत्पीड़न किया जाता था कि तुम्हें कर देना ही है, तुम्हारी खेती हुई या नहीं हुई मुझे उससे मतलब नहीं, मुझे क्या चाहिए? कर चाहिए। इस पर उत्पीड़न किया जाता था और उन्हें बंदी बना लिया जाता था। यदि आप नहीं देते तो आपको क्या कर लिया जाता था? बंदी बना लिया जाता था। <clears throat> गांधी जी के मार्गदर्शन पर सरदार पटेल ने अंग्रेजों के साथ इस समस्या पर विचार विमर्श करने, विचार विमर्श के लिए किसानों का नेतृत्व किया। उसमें कौन साथ दिए इनका? अंग्रेजों के साथ इस समय समस्या पर विचार विमर्श करने के लिए नेतृत्व कौन किए? सरदार पटेल ने। जिसके बाद अंग्रेजों ने कर माफ करके सभी बंदियों को रिहा कर दिया था। ठीक है, सरदार पटेल का भी बहुत बड़ा भूमिका थी इसमें। उसने, उन्होंने क्या किया? अंग्रेजों से सिफारिश की और उनसे विचार विमर्श किया और जितने भी लोग बंद थे बस सभी बंदियों को रिहा करा दिया और उनका कर को माफ करा दिया। उसके बाद आता है अहमदाबाद मिल मजदूर। क्या आता है? अहमदाबाद मिल मजदूर। <clears throat> इसमें क्या थे? अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन कब किया था उन्होंने? 1918 में। इस आंदोलन का मुख्य कारण मिल मालिकों द्वारा दिए जाने वाले बोनस को समाप्त करना था। इस आंदोलन का मुख्य कारण क्या था? मिल मजदूर, मिल मालिक जो थे उनके द्वारा दिए जाने वाले जो बोनस था उनको क्या करना था? समाप्त करना था। बाद में मिल मालिक 20% बोनस देने की सहमति दी। कितने प्रतिशत? 20%। परंतु उस समय महंगाई को देखते हुए 35% बोनस की मांग की गई, जिसे <clears throat> ट्रिब्यूनल के द्वारा स्वीकार किया गया। इससे गांधी जी लोकप्रियता में बहुत बढ़ोतरी हुई। लोग गांधी जी को से क्या हुए? लोग बहुत उनसे जो है इनका लगाव हो गया और उनकी लोकप्रियता बढ़ गई। उसके बाद जो है अगला है खिलाफत आंदोलन। ठीक है, खिलाफत आंदोलन जो है यह 1920 में हुई। कब हुई? 1920 में।
खिलाफत आंदोलन एक क्या है? विश्वव्यापी आंदोलन था। इसका मुख्य कारण क्या था? तुर्की के खिलाफ का प्रभुत्व अंग्रेजों के द्वारा कम करना था। क्या करना था इसमें, क्या करना था? एक बार फिर से देखिए, सुनिएगा आप इसको। इसका मुख्य कारण था ना, इसका मुख्य कारण क्या था? तुर्की के खिलाफ खलीफा, सॉरी, तुर्की के खलीफा का प्रभुत्व अंग्रेजों के द्वारा कम करना था। इससे सारे विश्व के मुसलमानों में अंग्रेजों के प्रति क्या था? रोष था। और भारत में खिलाफत का नेतृत्व ऑल इंडिया मुस्लिम कॉन्फ्रेंस द्वारा किया गया था। एक बार फिर इसको आप सुनिए, सुनेंगे। भारत में खिलाफत का नेतृत्व ऑल इंडिया मुस्लिम कॉन्फ्रेंस द्वारा किया गया था। गांधी जी ने इस आंदोलन के मुख्य प्रवक्ता थे। इस आंदोलन के मुख्य प्रवक्ता कौन थे? गांधी जी थे। इन्होंने अंग्रेजों द्वारा दिए सम्मान और मेडल को वापस कर दिए। जो मेडल और सम्मान मिला था अंग्रेजों द्वारा गांधी जी को, वो सब उनको क्या कर दिए? वापस कर दिए, उनको रिटर्न कर दिए। जिससे गांधी जी भारत के सभी समुदाय के लोगों के प्रमुख नेता बन गए। जब इन्होंने उनका दिया हुआ गिफ्ट उनको जब वापस कर देता है, मेडल जब वापस कर देते हैं ये, तो लोग इन, इनसे क्या होते हैं? प्रेरित होते हैं और इनको सब चाहने लगते हैं और ये उनका प्रमुख नेता बन जाते हैं। असहयोग आंदोलन, ठीक है, ये पिक्चर जो दिख रही है क्या चीज़ का है? असहयोग आंदोलन का है। गांधी जी मानते थे कि अंग्रेज भारतवासियों के सहयोग से अपनी सत्ता भारत में स्थापित कर पाए हैं। ऐसा अंग्रेजों का मानना था कि <clears throat> गांधी जी जो थे जानते थे और इस बात को मानते भी थे क्या कि हम लोगों ने उनका साथ दिया है, तभी वह यहाँ पर क्या कर रही है, अपना सत्ता को स्थापित किए हैं। यदि हर भारतीय के द्वारा अंग्रेजों का असहयोग किया जाए तो वह देश छोड़कर चले जाएंगे। बात बिल्कुल सत्य थी कि यदि आप उसका जो है सहयोग नहीं करेंगे तो अपने आप यहाँ से देश छोड़ करके चले जाएंगे। गांधी जी ने ऐसा सोचा। गांधी जी ने 1920 से 1922 तक असहयोग आंदोलन का संचालन किया। उन्होंने सोचा कि असहयोग आंदोलन किया जाना चाहिए, यदि उनका हम लोग सहयोग नहीं सहयोग नहीं करेंगे तो वह हमारे देश को छोड़कर स्वतः चले जाएंगे, जिससे यह भारत के एक लोकप्रिय नेता बन गए उस समय और इनको लोग जो है अधिक लोग जानने लगे और सभी लोग इनका समर्थन करने लगे। उसके बाद आता है नमक आंदोलन, ठीक है, अगला क्या आता है? नमक आंदोलन। इसको हम लोग सविनय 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 अवज्ञा आंदोलन के नाम से भी जानते हैं ना। ये कब हुआ था? 1930 में ना, 1930 में।
गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की। इसका अर्थ था कि बगैर हिंसा किए, बगैर हिंसा किए सरकारी कानूनों को तोड़ना, बिना हिंसा किए सरकारी कानूनों को तोड़ना, जिसकी शुरुआत गांधी जी ने नमक कानून का उल्लंघन करके किया। इस आंदोलन के द्वारा भारतीय जनता का ध्यान देश की आज़ादी को प्राप्त करने के लिए गांधी जी द्वारा मोड़ा गया। किसके द्वारा मोड़ा गया? गांधी जी द्वारा। लोग जानते थे कि यदि गांधी जी हमारा साथ रहें और हम लोगों के समर्थन करें तो हम एक दिन स्वतंत्र हो जाएंगे। नेक्स्ट है भारत छोड़ो आंदोलन। भारत छोड़ो आंदोलन ये कब हुई थी? यह 1942 में, 1942 में। क्विट इंडिया मूवमेंट ना, भारत छोड़ो आंदोलन। ये आपको पिक्चर जो दिख रही है ये क्विट इंडिया मूवमेंट का ही है। भारत छोड़ो <clears throat> आंदोलन क्या था? भारत को आज़ादी दिलाने में, भारत को आज़ादी दिलाने में गांधी जी द्वारा चलाए गए भारत छोड़ो आंदोलन का बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका है। इस आंदोलन में गांधी जी ने क्या बोला था, आप इसको याद रखेंगे। भारत छोड़ो आंदोलन में, इस आंदोलन में गांधी, गांधी जी का सबसे बड़ा एक नारा दिया गया था, वो क्या था? करो या मरो, करो या मरो का नारा दिया, जिससे भारत की जनता अंग्रेजों के प्रति बहुत ही आक्रोशित हो गई और जिससे ब्रिटिश गवर्नमेंट ने भारत को आज़ाद करने का फैसला किया। ब्रिटिश गवर्नमेंट जो थी वो भी झुक गई भारत के इन समर्थकों के आगे, और उन्होंने अपने आप स्वतः यह फैसला लिया कि हमें अब भारत छोड़ करके चले जाना चाहिए, और एट लास्ट वे लोग भारत छोड़ करके चले जाते हैं। That's all for the day. यदि मेरे वीडियो अच्छी लगी आपको तो आप please like share and subscribe करें।